Hello everyone, welcome to JCERT DJ School. My name is Mohammad EJazul HAQUE और इस वीडियो लेसन में हम लोग क्लास 5 के English text book SUNSHINE के UNIT 3 PRIDE OF INDIA के न्यू वर्ड्स को सीखेंगे। जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, जो मुश्किल वर्ड्स हैं, उनको हम लोग इस सेक्शन में सीखते हैं नो न्यू वर्ड्स के अंतर्गत। तो आइए शुरू करते हैं। इन वर्ड्स को हम लोग इसके मानी, हिंदी में मानी सीखेंगे और उसको सेंटेंस में कैसे यूज़ करते हैं वो सीखेंगे। आप भी इन सेंटेंस को अलग तरह के सेंटेंस भी बना सकते हैं। इसमें जो सेंटेंस इसमें दिए हैं उसके अलग तरह के सेंटेंस आप बना सकते हैं। तो शुरू करते हैं। लेबोरियस। लेबोरियस कहते हैं मेहनती को, परिश्रमी को। जैसे I am, I am laborious, they are laborious girls. यहाँ पर तस्वीर देख रहे हैं आप, दो लड़कियाँ काम कर रही हैं, बहुत मेहनती हैं। They are laborious, तो हर कोई शख्स जो लेबर ज़्यादा कर रहा है, मेहनत कर रहा है, तो उसको आप लोग कह सकते हैं they are laborious, वे मेहनती हैं। चैलेंज कहते हैं चुनौती को। I am ready for any challenge, मैं किसी भी चुनौती के लिए तैयार हूँ। आप भी कह सकते हैं are you ready for any challenge, क्या आप किसी, अ, चैलेंज के लिए, चुनौती के लिए तैयार हैं। तो जब भी चैलेंज कहते हैं तो चुनौती का लफ्ज़ आता है, उसका मीनिंग आता है, आप उसको सेंटेंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट है काइंड हार्टेड। काइंड हार्टेड कहते हैं दयालु को, जो जिसके दिल में रहम हो, रहम दिल को काइंड हार्टेड कहते हैं। She is a kind hearted girl, yes, वो बहुत ही दयालु लड़की है। She, he is a kind hearted man. Next है इंसिडेंट। इंसिडेंट कहते हैं वाक़े को, हादसा को। जैसे एक्सीडेंट का के मीनिंग में भी आता है ये incident. An incident took place in the morning, सुबह में एक हादसा वाक़ हुआ, एक हादसा हुआ, एन इंसिडेंट। और ऑर्चार्ड कहते हैं, अ, बागीचा को। There is an apple orchard in our village, हमारे गांव में एक सेब का बागीचा है, सेब के बहुत सारे पेड़ लगे रहते हैं, उसको बागीचा बोलते हैं। नेक्स्ट है इंस्पायर करना, प्रेरित करना। The life of A P J Abdul Kalam inspires us. A P J Abdul Kalam की ज़िंदगी हमें प्रेरित करती है। जैसे कि आप तस्वीर में देख रहे हैं कि ए पी जे अब्दुल कलाम अपने बचपन में पेपर बेचा करते थे और बाद में वो उन्होंने खूब मेहनत की, पढ़ाई की और वो मिसाइल मैन ऑफ इंडिया बने, बाद में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी बने। तो उनकी ज़िंदगी हमें इंस्पायर करती है। मीन वाइल कहते हैं इसी दौरान। ये वर्ड हमेशा, अ, टेक्स्ट में आया करता है, पैराग्राफ्स में आया करता है। मीन वाइल कहते हैं इसी दौरान। I was reading, meanwhile my mother came, मैं पढ़ रहा था, उसी बीच में मेरी माँ आई। तो मीन वाइल का जब भी इसी दौरान का जब शब्द आएगा, आपको लगेगा कि इस, इसी दौरान, इसी वक्त, तो आप उसको मीन वाइल का वहाँ पर यूज़ करेंगे।
नेक्स्ट है प्लीडेड, निवेदन करना, इल्तिजा करना। जैसे he pleaded to for help, उसने इल्तिजा किया, उसने निवेदन किया, मदद के लिए उसने इल्तिजा किया, उसने सहायता के लिए किया। तो प्लीड कहते हैं इल्तिजा करना, निवेदन करना। नेक्स्ट वर्ड है फादरलेस, अनाथ को कहते हैं फादरलेस, जिसके बाप डेथ कर गए हों, मर गए हों, उन, उन बच्चों को फादरलेस कहते हैं। She is a fatherless girl, वो एक अनाथ बच्ची है। बिहेवियर कहते हैं बर्ताव को, रवैया को। हर बिहेवियर इज़ गुड, या हमें अपने बर्ताव को अच्छा रखना चाहिए। इस तरह के जो जहाँ पर भी हम लोग बर्ताव का इस्तेमाल करेंगे, बिहेवियर का, वहाँ पर हम लोग बिहेवियर का प्रयोग करेंगे। बिहेवियर कहते हैं बर्ताव को, रवैया को। नेक्स्ट कहते हैं इम्प्रिंट। इम्प्रिंट कहते हैं छाप छोड़ना। जैसे his words left a deep imprint on me, उसके शब्दों ने हम पर एक गहरा छाप छोड़ा। जब किसी की बात बहुत लग जाती है, दिल तक, दिल की गहराइयों तक जाती है, तो उसको कहते हैं इम्प्रिंट। इम्प्रिंट कहते हैं खुदा जाना, किसी चीज़ को उसने एक तरह से सिप्त हो गया वो। नेक्स्ट है फूड क्राइसिस। जब खुराक की क्राइसिस हो जाती है, खुराक की कमी होती है, तो उसको फूड क्राइसिस कहते हैं। They are facing a food crisis in the forest. वे जंगल में फूड क्राइसिस, अन्य संकट को का, का सामना कर रहे हैं, फेस कर रहे हैं। नेक्स्ट है कंटिन्यू, जारी रखना। We continue to work till evening, हम लोग शाम तक अपने काम को जारी रखें, या कंटिन्यू your work, अपने काम को जारी रखो। इस तरह के वर्ड जहाँ पर कंटिन्यू जारी रखने की बात करेंगे तो वहाँ पर हम लोग कंटिन्यू का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है इनकरेज, बढ़ावा देना। Always encourage good habits in a child, हमेशा अच्छे हैबिट्स को, अच्छे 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 आदतों को बच्चों में बढ़ावा दिया जाना चाहिए। इनकरेज कहते हैं गुड हैबिट, बढ़ावा देना को, आगे बढ़ाना को। ईगरली कहते हैं उत्सुकतापूर्ण, मतलब किसी चीज़ को बहुत ही गौर से, बहुत ध्यान से और बहुत ही दिलचस्पी से किसी चीज़ की तरफ ध्यान देना, उसको कहते हैं ईगरली, मतलब जिसमें आपकी रजामंदी हो, जिसमें आप शामिल हो। तो they eagerly listened my speech, उन्होंने बहुत ही उत्सुकतापूर्ण मेरे स्पीच को, मेरे भाषण को सुना। तो ईगरली का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार हमने जो वर्ड्स हैं, लगभग अबाउट 15 वर्ड्स हम लोगों ने सीखे हैं नो न्यू वर्ड्स के अंतर्गत। ये डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, इन वर्ड्स को आप खूब इस्तेमाल कीजिए, यूज़ कीजिए अपने डेली लाइफ में, तब ये आपका वोकैब बन जाएगा और आप किसी टेक्स्ट को समझना, ख़ासतौर से ये टेक्स्ट जो है PRIDE OF INDIA, इस टेक्स्ट को समझना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा जब आप इन शब्दों को समझ लेंगे अच्छी तरीके से। धन्यवाद।